दो सेमुल अज्याइच है वाचा का संदूख येरुसिलम में फिर दाउद ने एक और बार इज्राइल में से सब बड़े वीरों को जो तीस अजार थे इकठा किया तब दाउद और जितने लोग उसके संग थे वे सब उठकर यहुदा के बाले नामकस्तान से चले कि यहुआ का वे संदूख ले आएं जो कर्बों पर विराजने वाले सेनाओं के यहुआ का कहलाता है तब उन्होंने परमेस्वर का संदूख एक नई गाड़ी पर चड़ा कर टीले पर रहने वाले अभीनादाब के घर से निकाला और अभीनादाब के उज्जा और हह हो नामक दो पुतर उस नई गाड़ी को हांकने लगे और उन्होंने उसको परमेस्वर के संदूख समेथ टीले पर रहने वाले अभीनादाब के घर से बहार निकाला और हह हो संदूख के आगे आगे चला दावद और इज्राइल का समस्त घराना यहवा के आगे सनवर की लकड़ी के बने हुए सब परकार के बाजे वीना, सारंगिया, डफ, डमरू, जांज बजाते रहे जब वे नाकोन के खलिहान तक आए, तब उजा ने अपना हाथ परमेस्वर के संदूख की और बढ़ा कर उसे थाम लिया, क्योंकि बैलों ने ठोकर खाई, तब यहवा का कौप उजा पर भड़क उठा, और परमेस्वर ने उसके दोस्त के कान उसको वहां ऐसा मारा, कि वह है, वहां परमेस्वर के संदूख के पास मर गया, तब दाउद ऐपरसन हुआ, इसलिए कि यहवा उजा पर तूट पड़ा था, और उसने उस सतान का नाम पेरियोशूजा रखा, यह नाम आज के दिन तक विद्यमान है, और उस दिन दाउद यहवा से डर कर कहने लगा, य यहवा का संदूख मेरे यहां कैसे आए, इसलिए दाउद ने यहवा के संदूख को अपने यहां दाउद पूर में पहुंचाना नहीं चाहा, परंतु गत्वासी अबेद ओदोम की यहां पहुंचाया, यहवा का संदूख गत्वासी अबेद ओदोम के घर में तीन महीने और यहवा ने अबदोदोम और उसके समस्त घराने को आसीस दी तब दाउद राजा को यह बताया गया कि यहवा ने अबदोदोम के घराने पर और जो कुछ उसका है उस पर भी परमेश्वर के संदूग के कान आसीस दी तब दाउद ने जाकर परमेश्वर के संदूग को दाउद पूर में आनंद के साथ पहुंचा दिया जब यहवा का संदूक उठाने वाले छेक कदम चल चुके तब दाउद ने एक बेल और एक पला हुआ पला पोसा हुआ बच्छडा बली कराया और दाउद सनी का एपोद कमर में कसे हुए यहवा के समुख तनमन से नास्ता यहवा के संदूक को जैजकार करते हुए और नर्सिंगा फूकते हुए ले चला जब यहवा का संदूक दाउद पूर में आ रहा था तब सावल की बेटी मिकलने खिडकी से ज्ञांक कर दाउद राजा को यहवा के संदूक नास्ते कूदते देखा और उसे मन ही मन तुछ जाना लोग यहवा का संदूक भीतर ले आए और उसके स्तान में अर्थात उस तंबू में रखा जो दाउद ने उसके लिए खड़ा कराया था और दाउद ने यहवा के संदूक होम बली और मेल बली चड़ाए जब दाउद होम बली में और मेल बली चड़ा चुका तब उ पूरुष ने समस्त परजा को अर्थात क्या इस्तरी क्या पूरुष समस्त इजराईली भीड़ की लोगों को एक रोटी और एक एक टुकडा मास और किस्मिस की एक एक टिक्या बटवा दी तब परजा के सब लोग अपने अपने घर में चले गई तब दाउद अपने घराने को आशिरवाद देने के लिए लोटा और साउल की बेटी मिकल दाउद से मिलने को निकली और कहने लगी आज इसराइल का राजा जब अपना स्रीर अपने करमचारियों की दासियों के सामने ऐसा हुगाड़े वे था जैसा कोई निकमा अपना तनुगाड़े रहता है तब क्या ही परतापी देख पड़ता था दाउद ने मिकल से कहा यहावा जिसने तेरे पिता और उसके समस्त घराने के बदले मुझे को चुन कर अपनी परजा का परधान होने को ठहरा दिया है उसके सम्मुख मैं ऐसा नाचा और मैं यहावा के सम्मुख इसी परकार नाचा करूँगा और मैं इससे भी अजिक तुछ बनूँगा और अपनी दरष्टी में नीच ठहरूँगा और जिन दासियों की तुने चर्चा की है वे भी मेरा आदरमान करेंगी और साउल की बेट ने हुई थैंक यू